इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Play Store में lock kaise lagaye. अगर आप अपने Play Store में password लगाना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि Play Store में password kaise लगाया जाता है, इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, Play Store में password लगाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप अपने Play Store में password लगा सकते हैं। अब password लगाने का क्या फ़ायदा होता है, अगर आप अपने फ़ोन को बच्चे को देते हैं ना, तो वहाँ पे क्या करता है, Play Store ओपन करता है और किसी भी तरीके का कोई भी गेम जो है डाउनलोड करके वो खेलने लगता है। तो इस समय में जो है आप अपने Play Store में password लगा सकते हैं, जिसके कारण जो है वो यहाँ पर Play Store ओपन नहीं कर सकता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना Play Store ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको जो है एप्लीकेशन को सर्च करना है, ठीक है। एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जो Play Store पर मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है। आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा ऐप लॉक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐप लॉक का जो है एक एप्लीकेशन मिल जाएगा। ये वाला एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है लॉक पूछा जाएगा, परमिशन को अलाउ दीजिए। परमिशन अलाउ करने के बाद आप अपने Play Store में कौन सा लॉक रखना चाहते हैं उस लॉक को आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो जैसे कि मुझे यहाँ पर एक दो तीन चार लगाना है, इस तरीके से मैंने डाल दिया। फिर आपको इस राइट पे क्लिक करना है, फिर आपको दोबारा सेम वही लॉक डालना है एक दो तीन चार और इसके बाद राइट पे क्लिक करना है। फिर आपके फ़ोन में अगर फिंगरप्रिंट है तो आप येस कर दीजिए, अगर नहीं है तो नो भी कर सकते हैं। मेरे में है तो मैं येस कर देता हूँ, क्योंकि इसके साथ साथ फिंगरप्रिंट भी सेट हो जाएगा। इसके बाद कुछ इस तरह का पेज आएगा, आपको नीचे में प्लस का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप सर्च के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च करना है Play Store. यहाँ पे देख सकते हैं Play Store सर्च किया आ गया। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पॉपअप आएगा, आपको ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। ओके वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन को ढूंढना है ऐप लॉक, ठीक है। ये रहा ऐप लॉक, इस पर आपको क्लिक करके इसे चालू करना है और ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फिर से ऐप लॉक का एक बटन मिल जाएगा, तो सिंपली इसको भी ऑन करना है और इसके बाद आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद परमिशन को अलाउ दीजिए और आपका काम हो चुका है। अब इसको इस तरीके से आप कट कर दीजिए, ठीक है। और इस ऐप को आप किसी दूसरे जगह पे छुपा दीजिए, जैसे कि यहाँ पर काफ़ी सारा एप्लीकेशन है तो इसमें भी आप यहाँ पर छुपा सकते हैं, या फिर आपको जो है किधर भी चाहते हैं उधर ही आप इसे जो है यहाँ पर छुपा सकते हैं। जैसे कि मैं इसमें छुपा देता हूँ, मैंने इसमें डाल दिया, अब ये दिख नहीं रहा है, ठीक है। अब जैसे ही मैं अपने Play Store को ओपन करूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे से लॉक पूछा जा रहा है। अब मैं फिंगरप्रिंट लगाऊंगा तो फिंगरप्रिंट से भी खुल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके अपना जो वो वाला password डालूंगा तो वो ऑटोमेटिकली Play Store को ओपन कर देगा। इस तरीके से Play Store में password लगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जोर से बताना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।